नमस्ते बच्चों, कक्षा सात, विषय विज्ञान और लेसन चौदहवा है, विद्युत धारा व इसके प्रभाव। तो इसका जो एक पार्ट है, इसके प्रतीक हैं विद्युत धारा के, और उसके बारे में अपने जान चुके हैं, और जो इसका दूसरा पॉइंट है, वहाँ से अपने को शुरू करना है, विद्युत धारा का तापीय प्रभाव किसे कहते हैं या तापीय प्रभाव क्या होता है। तो तापीय प्रभाव क्या होता है कि अपने विद्युत का बल्ब को ऑन करते हैं, कुछ टाइम तक वो बल्ब ऑन रहे और उसके बाद अपने उस बल्ब को हाथ से पकड़कर छू सकते हैं, हाथ से पकड़कर उसको उतार सकते हैं क्या? तो नहीं। क्यों नहीं उतार सकते? क्योंकि कुछ टाइम बल्ब ऑन रहने के साथ वह क्या हो गया, गर्म हो गया। तो यह गर्म होना ये क्या है, तापीय प्रभाव ही है विद्युत का। ये क्या है, तापीय प्रभाव ही है। ये चौदह पॉइंट दो क्रियाकलाप में आपको इसी के बारे में ही बताया गया है। इसके बाद चौदह पॉइंट तीन क्रियाकलाप क्या कहता है कि आप कोई भी तार का, नाइक्रोम के तार का दस सेंटीमीटर का टुकड़ा लेकर इसको दो किलों के बीच बाँध दो। मतलब एक किल यहाँ है और एक किल यहाँ है, इसके बीच आप दस सेंटीमीटर लंबा तार का टुकड़ा बाँध दो। तो उसके बाद आप क्या करो, इसमें से इस प्रकार जैसे दो किलो के बीच तार का टुकड़ा बाँध दिया, ये नाइक्रोम का तार का टुकड़ा है, और इसमें एक परिपथ बना के इसमें विद्युत धारा प्रवाहित कर दो। और प्रवाहित करने के बाद अब कुछ सेकंड के पश्चात आप फिर तार को गर्म कर, पकड़ कर देखने का प्रयास करोगे तो क्या आप उसको पकड़ सकते हो? तो नहीं, अपने तार को पकड़ नहीं सकते। तो तापीय प्रभाव किसे कहते हैं कि जब किसी तार से कोई विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वह तप्त हो जाता है। जब किसी तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वह तप्त हो जाता है और इसे विद्युत धारा का तापीय प्रभाव कहते हैं। उसका तपना ही क्या कहलाता है, तापीय प्रभाव कहलाता है। तो क्या आप ऐसे किसी विद्युत संधारित्रों के नाम बता सकते हैं जिन्हें विद्युत धारा के तापीय प्रभाव का उपयोग होता है? ऐसे संधारित्रों के बारे में अपने उसका बल्ब हुआ, तार हुई, इसी प्रकार जो प्रेस हुई तो वो भी तो गर्म होती है, लेकिन उसके साथ साथ उसमें ऊष्मीय प्रभाव भी होता है। तो अपने वो विद्युत के ऐसे संधारित्रों के नाम बता सकते हैं। जब किसी तार में जो उत्पन्न ऊष्मा है उसका जो परिमाण है वो उस तार के पदार्थ, लंबाई, मोटाई पर निर्भर करता है। किसी भी तार में उत्पन्न ऊष्मा का परिमाण उस तार के पदार्थ की लंबाई, जिस धातु से वो बना हुआ है वह पदार्थ हो गया, लंबाई होगी और मोटाई होगी, इन पर वो क्या करता है, निर्भर करता है।
अतः विभिन्न आवश्यकताओं के लिए विभिन्न पदार्थों तथा विभिन्न लंबाई एवं मोटाई के तार अपने उपयोग किए जाते हैं। अपने को जिस अकॉर्डिंग जिस चीज़ की आवश्यकता है, अपने उसी अकॉर्डिंग उतनी ही लंबाई मोटाई का तार का यूज़ करेंगे। अपने कोई ज़्यादा ही हैवी चीज़ को चलाना है तो अपने थोड़ी मोटी तार का यूज़ करेंगे। अपने कोई ज़्यादा हैवी चीज़ को नहीं चलाना तो अपने पतली तार का ही यूज़ कर सकते हैं। तो इस प्रकार अपनी मतलब आवश्यकता पर निर्भर करता है कि अपने किस तार का कितनी लंबाई चौड़ाई की तार का अपने को यूज़ करना है। विद्युत परिपथों को जोड़ने में प्रयोग होने वाले तार सामान्यतः गर्म नहीं होते। विद्युत परिपथों को जोड़ने के लिए जिस परिपथ संयोजी तार का अपने यूज़ करते हैं तो वो गर्म नहीं होते। इसके विपरीत कुछ विद्युत संधारित्रों के अवयव इतने अधिक तप्त हो जाते हैं कि आसानी से दिखाई देते हैं। मतलब कुछ ऐसे होते हैं कि अपने को दूर से पता चल जाता है, उनका रंग ही अलग हो जाता है गर्म होकर कि वह अब गर्म है, वह अब तप्त है, लेकिन कुछ गर्म नहीं होते। तो विद्युत परिपथों, <clears throat> विद्युत जो बल्ब है, इससे पहले आप स्त्री के बारे में देखो कि विद्युत स्त्री का अवयव नहीं देख पाया। तो पहले ने उसे बताया कि जो हीटर है, हॉट प्लेट है, विद्युत इस्त्री है, गीजर है, विद्युत केतली है, हेयर ड्रायर है, जैसे जो विद्युत संधारित्र हैं, इनमें अवयव के ऊपर आवरण होता है। तो क्या आपने उसे किसी विद्युत संधारित्र का उपयोग करते हुए देखा है? तो आपने मतलब किसी विद्युत संधारित्र का उपयोग देखा है इसमें से? तो आपने देखा होगा गीजर का, विद्युत इस्त्री का देखा होगा, विद्युत केतली का देखा होगा। तो ये सारे क्या हैं, ये भी तो इसके अंतर्गत ही आते हैं। जो बल्ब हैं उसके तंतु इतने उच्च ताप पर तप्त हो जाते हैं कि दीप्त होकर प्रकाश देना आरंभ कर देते हैं। जो बल्ब के ये तंतु हैं ये तप्त होते होते इतने तप्त हो जाते हैं कि ये प्रकाश देना आरंभ। यदि किसी तार से बड़े परिमाण की विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो वह तार इतना अधिक तप्त क्यों हो जाता है कि पिघल कर टूट जाता है? तो उसके जिस चीज़ के लिए मतलब जिस परिमाण विद्युत धारा के परिमाण के लिए उसका यूज़ किया था, तो विद्युत धारा ज़्यादा उच्च होने के कारण वह लगातार तप्त होता होता धीरे धीरे क्या हो जाता है, काफ़ी टाइम के बाद तार को अपने को हर घर के जो वायर है उनको भी चेंज करना पड़ता है, तो वो तप्त होते होते क्या होती है, टूट जाती है। इसके बाद देखो क्रियाकलाप चौदह पॉइंट चार, इसमें क्या दे रखा है कि आपको जैसे चौदह पॉइंट तीन में बैटरी बनाई थी उसी के अकॉर्डिंग ही आपको इस बार जो सेल लिए थे उसके स्थान पर आपको चार सेलों की आपको एक बैटरी लेनी है। आपने वो नाइक्रोम के तार वाला जो परीक्षण किया था उसी की तरह, लेकिन उसमें आपने एक सेल लिया था। अब क्या करना है, चार सेलों वाली आपको बैटरी लेनी है और उसे उसी परिपथ में उसी प्रकार आपको रखना है। तो सबसे पहले आप इसके बारे में जानो कि जो प्रकाश उत्पन्न करने के लिए जो ताप दीप्त बल्बों का अपने प्रयोग करते हैं, लेकिन वो बल्ब क्या होते हैं, हमें ऊष्मा भी देते हैं। तो इसका अर्थ क्या हुआ कि विद्युत का जो एक भाग है वो तो ऊष्मा उत्पन्न करने में क्या हो जाता है, व्यय हो जाता है, खर्च हो जाता है। तो यह जो वांछनीय नहीं है, क्योंकि इससे विद्युत की क्षति क्या होती है, अधिक होती है। प्रतिदीप्त नलिकाएँ तथा संहत प्रतिदीप्त लैंप, इनसे क्या है, बेहतर दक्ष प्रकाश स्रोत है। आजकल जो प्रकाश है वो उत्सर्जक डायोड और बल्बों का जो उपयोग है वो बढ़ रहा है। एक निश्चित तीव्रता का प्रकाश उत्पन्न करने के लिए ताप दीप्त बल्बों, प्रतिदीप्त नलिकाओं और संहत प्रतिदीप्त लैंपों की तुलना में एलईडी बल्ब बहुत कम विद्युत का कम उपयोग करते हैं। इस प्रकार एलईडी विद्युत बहुत ही विद्युत दक्ष है और इसलिए इन्हें प्राथमिकता दी जाती है कि जो उनका एक भाग ऊष्मा में व्यय हो गया वह वांछनीय नहीं है, उससे विद्युत की क्षति होती है। और इसीलिए आजकल बल्बों के स्थान पर जो एलईडी बल्ब हैं उनका उपयोग किया जाता है, उन्हें ही प्राथमिकता दी जाती है। जो ऐसे विद्युत साधितर है, गैजेट है, इसको प्रयोग करने की सलाह दी जाती है जो विद्युत में क्या हो, दक्ष हो। जो भारतीय मानक ब्यूरो है नई दिल्ली, उसने उत्पादों का को मानक चिन्ह प्रदान किया है, उन्हें क्या कहते हैं, मार्क कहते हैं, जो कि <clears throat> उत्पादों पर दिए गए विनिर्देशों की अनुरूपता का आश्वासन देता है कि उन्हीं को वो मार्क कहते हैं। जो उत्पादों पर जो निर्देश दिए गए हैं उन्हीं की अनुरूपता का वो क्या दे, आश्वासन दे। तो नोट क्या है कि प्रतिदीप्त नलिकाओं तथा सी एफ एल में पारे का वाष्प होता है जो कि विषैला होता है। अतः जो खराब प्रतिदीप्त नलिकाएँ हैं, जो सी ई एफ एफ एल का निपटारा है, उसको सावधानी पूर्वक करना चाहिए, उसको ऐसे मतलब मजाक में नहीं लेना चाहिए, वो हानिकारक होता है, वो विषैला होता है। ये देखो, आपने देखा होगा कि कमरे में पंखा चल रहा है तो आपने उसका जो स्विच है वो ऑफ कर दे, तो कुछ समय के लिए जो परिपथ में विद्युत धारा प्रवाहित करिए कुछ समय के लिए, फिर आप इस्पात उर्न के तार एवं लड़ी का ध्यान से परीक्षण कीजिए। नोट कीजिए कि क्या होता है कि क्या इस्पात उर्न का जो तार है या लड़ी है वो पिघलकर टूटती है। तो कुछ विशेष पदार्थों से जो बने तारों में जब अधिक क्षमता की विद्युत धारा प्रवाहित कर दी जाती है तो वो क्या हो जाती है, टूट जाती है, पिघलकर टूट जाती है। तो इन तारों को क्या कहते हैं, विद्युत फ्यूज।
फिर बनाने में किया जाता है। इन तारों का उपयोग ही जो शीघ्र ही पिघल कर टूट जाए, क्योंकि कई बार शॉर्ट सर्किट वगैरह कुछ होते हैं तो अपने जो फ्यूज हैं वो ज़्यादा ही पावर के लगे हों तो वो पिघलेंगे नहीं नहीं टूटेंगे तो फिर वो अपने किस काम के, शॉर्ट सर्किट फिर नहीं रुकेगा। तो इसीलिए विद्युत फ्यूज बनाने में उन तारों का ही उपयोग किया जाता है जो पिघल कर शीघ्र से ही टूट जाएं। तो सभी भवनों में प्रत्येक विद्युत परिपथ में फ्यूज लगाए जाते हैं और प्रत्येक विद्युत परिपथ में से ही प्रवाहित की जाती है। विद्युत धारा की कोई अधिकतम सीमा होती है जिसे उसमें से सुरक्षापूर्वक प्रवाहित किया जाता है। यदि किसी दुर्घटनावश विद्युत धारा का मान इस सुरक्षा सीमा से क्या हो जाए, अधिक हो जाए, तो तार क्या होते हैं, अतिदीप्त हो जाते हैं और उससे आग लग सकती है। और यदि परिपथ में अपने उचित फ्यूज लगा हो तो वो फ्यूज क्या हो जाएगा, पिघल जाएगा और परिपथ टूट जाएगा। और फ्यूज क्या है, एक सुरक्षा युक्ति है। फ्यूज फिर किस लिए लगाते हैं कि ये एक सुरक्षा युक्ति है कि जब विद्युत धारा का मान ज़्यादा आए, घर में किसी भी प्रकार का कोई शॉर्ट सर्किट हो तो फ्यूज पिघल कर टूट जाए और परिपथ टूट जाए और उसके बाद किसी भी प्रकार की हानि न हो, इसीलिए ये फ्यूज क्या है, एक सुरक्षा युक्ति है। बहुत ही महत्वपूर्ण है ये फ्यूज, एक सुरक्षा युक्ति। यदि फ्यूज नहीं पिघलेगा तो आगे घर में किसी भी प्रकार की फिर हानि हो सकती है। आपने अखबारों में, न्यूज़पेपरों में भी इसके बारे में आपने पढ़ा होगा। तो इसके जो आगे का जो पार्ट है वो अपने अगली वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।